swasthians के इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे कि मोटापे और शुगर के अंदर कौन सी ऐसी सब्जियां खाएं जिससे आपके शरीर को भरपूर फायदा हो और आपकी शुगर भी ना बढ़े और आपका मोटापा भी कम हो जाए। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कौन सी ऐसी तेरह सब्जियां हैं जो आपके मोटापे और शुगर को कम कर सकती हैं, उनको कैसे खाएं और क्या चीजों का ध्यान भी रखें ताकि आपके शरीर को फायदा हो, तो मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार, मेरा नाम Dr Indermohan Khandelwal है और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं 10 लाख वर्किंग प्रोफेशनल्स को मोटापा रहित कर उनका स्वप्न स्वरूप स्वस्थ सुंदर शरीर पाने में मदद कर पाऊं, जिसके लिए मैंने swasthians कम्युनिटी का निर्माण किया है और स्वास्थ्य संतुलन सिस्टम भी बनाया है। तो चलिए अब चलते हैं अपनी आज की लर्निंग की ओर। ये जितनी भी सब्जियां मैं आपको बताने वाला हूं इन सब का ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफी कम है। कहने का मतलब ये है जब भी आप इन्हें खाते हैं तो आपके शरीर के अंदर ये शुगर एकदम से रिलीज नहीं करती और आपने जो खाने के साथ दूसरी चीजें ली है जिनके अंदर शुगर है उनको भी ये बाइंड करके रखती है ताकि आपके शरीर में शुगर धीरे धीरे रिलीज हो और आपकी शुगर की मात्रा कंट्रोल रहे और ये हमारे शरीर में जो इंसुलिन रेजिस्टेंस चल रहा है उसको कम करते हैं। इसके अलावा जब ये बढ़िया रहता है तो आपका मोटापा भी कम रहता है क्योंकि मेटाबॉलिज्म भी अच्छे से काम कर पाता है। आपको अपने खाने में ढेर सारी पत्तेदार हरी सब्जियां लेनी चाहिए और जितना आप इनका इस्तेमाल करेंगे उतना आपके शरीर को जबरदस्त फायदा होने वाला है। ये आपका वजन तो घटाएंगे ही, आपके शुगर को भी अच्छे से कंट्रोल करेंगी और आपके शरीर को देंगे इतना सारा अच्छा सा nutrition और फाइबर जिससे आपको ये सारे फायदे होंगे। हरी पत्तेदार सब्जियों में आप पालक का चयन कर सकते हैं, सरसों का साग खा सकते हैं, बथुआ है, मेथी है, धनिया है, पुदीना है। इसके अलावा आप चुकंदर की पत्तियां, आपका शलगम है उसकी पत्तियां और मूली की पत्तियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज्यादातर लोग तो इनकी पत्तियों को फेंक देते हैं। साथ ही साथ जो केल होता है और जो सलाद पत्ता होता है वो भी एक अच्छा ऑप्शन है जिनको आपको लेना चाहिए। और इन हरी पत्तेदार सब्जियों से आपको आयरन भी अच्छी प्रकार से मिलता है और मिलता है अच्छी प्रकार से विटामिन सी, फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व भी मिलता है अगर आप इन्हें कच्चा खाते हैं, जिससे कि आपको फायदा होगा और आपके शरीर के अंदर भी खून की कमी भी नहीं रहेगी। तो ये सब लेने से आपको भरपूर मात्रा के अंदर मिलेगा नाइट्रेट्स और ये नाइट्रेट्स आपके शरीर में जाकर नाइट्रिक ऑक्साइड बनाते हैं जिससे कि हमारा हार्ट अच्छे से काम करे और हमारा bp भी नियंत्रित रहे। हरी पत्तेदार सब्जियों के ऊपर भी आपकी कोई लिमिट नहीं है, इसको आप जितना मात्रा में खाना चाहें, जब मर्जी खाना चाहें, स्नैक के रूप में भी इस्तेमाल करना चाहें तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस प्रकार की वीडियोस आपको पसंद आती हो तो अपने दोस्तों और परिवार वालों को जरूर शेयर करें ताकि आपके साथ वो भी और स्वस्थ और बेहतर हो जाएं।
करेला भी आप सबके लिए बहुत ही बढ़िया चीज है। ये खाने में कड़वा तो है, लेकिन इसके शरीर पे हमारे भरपूर फायदे हैं और इसके अंदर कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि हमारी इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाते हैं और इंसुलिन की तरह ही काम करते हैं, जिससे कि हमारा शुगर और बेहतर हो जाए और ये हमारे शरीर में जो इंसुलिन रेजिस्टेंस चल रहा है उसको कम करते हैं, जिससे ये आपका वजन घटाने के लिए भी काम आता है और आपकी शुगर को भी अच्छे से कंट्रोल करता है। करेला किस तरीके से फायदेमंद है और इसके हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए मैंने पहले एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाया है, उसको आप अच्छे से देखकर इसकी संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। पेठा और सीताफल भी हमारे लिए बहुत ही जबरदस्त है और ये एक सुपर फूड है। इसके अंदर भरपूर प्रकार से nutrition है और इसका हर पार्ट अच्छा है। इसको आप सीधा कट करें और बना लें, इसको कभी भी छील कर ना बनाएं, क्योंकि इसके अंदर जो ज्यादातर इसके एंटीऑक्सीडेंट्स हैं और इसका फाइबर है वो इसकी पील के अंदर होता है, जो छिलका इसका होता है। तो कृपया इसे हमेशा पूर्ण रूप से बनाएं, इसके बीजों को भी ना फेंकें, ये भी आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है और इनका अच्छा nutrition आपको मिलेगा तो आपके स्वास्थ्य को फायदा होगा। तो अब बात करते हैं बीन्स की। जो फलियां आपको बाजार में टाइम टू टाइम मिलती रहती हैं, कभी आपको गवार की फली मिलती है, कभी आपको सेम की फली मिलती है, कभी आपको फ्रेंच बीन्स मिलती हैं और कभी दूसरे प्रकार की भी जो फलियां आपको मिल रही हैं, ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद हैं। तो इनके अंदर अगर हम देखें तो जो ग्वार की फलियां होती हैं वो तो बहुत ही बढ़िया हैं, ये आपको जरूर खानी चाहिए ताकि आप अपना वजन और शुगर घटा पाएं। जब भी आप गवार की फली का इस्तेमाल करते हैं तो इसके अंदर भी कुछ ऐसा जबरदस्त फाइबर है जिसको कि हम गवार गम भी कहते हैं, तो ये भी आपके शरीर में जाकर आंत के लेवल पे काम करता है और आपकी शुगर को एकदम से नहीं बढ़ने देता, उसको नियंत्रित रखता है और आपके इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करने के लिए काफी ज्यादा कारगर है। तो जब भी और जिस प्रकार की भी फलियां आपको मिले, आपको उनका सेवन अच्छे से करना है और इनकी सब्जी को आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर जो एक और चीज आती है वो ये है कि ज्यादातर लोग जब भी फलियां बनाते हैं तो उनके अंदर वो आलू जरूर डालते हैं। यहाँ पर थोड़ा मिसमैच है। अगर आप अपने आलू डालने की इस प्रक्रिया को बंद करें तो आपको फायदा ज्यादा होगा, और अगर आप आलू डाल भी रहे हैं तो इसके अंदर मैं आपको थोड़ा सुझाव देना चाहता हूं जिससे आपको फायदा ज्यादा हो। छोटे आलू का इस्तेमाल करें क्योंकि उसके अंदर कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है। जितना बड़ा आलू आप लेते हैं उसके अंदर सिंपल कार्बोहाइड्रेट बढ़ जाता है, जो कि आपके शुगर और मोटापे का एक कारण बनता है। इसके अलावा जो आलू आप इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं उसको भी कृपया ना छीलें। तो ऐसा करके आप थोड़ा और फायदा कर सकते हैं जिससे आपकी जो ये सब्जी बन रही है वो आपको और नुकसान ना करे और आपके मोटापे और शुगर को कंट्रोल करने के लिए आपका सहयोग करे।
शिमला मिर्च भी आपके लिए बहुत ही जबरदस्त है क्योंकि यहाँ भी आपको बहुत अच्छी प्रकार में विटामिन, मिनरल्स और फाइबर मिल रहे हैं। एक और चीज जो आपको यहाँ पे स्पेशली मिलती है वो ये है कि यहाँ से आपको हाइड्रेशन और पानी भी भरपूर मात्रा के अंदर मिल रहा है। इनको आप एज ए स्नैक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको कोई आपत्ति नहीं है। आप बीच में जितना मर्जी इसको खाना चाहें उसको खा सकते हैं। गोभी आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है और गोभी की सारी वैरायटी आपके लिए अच्छी है, चाहे वो फूल गोभी हो या पत्ता गोभी हो या ब्रोकली हो, ये तीनों ही एक ही फैमिली की हैं और इनकी प्रॉपर्टीज भी बिल्कुल सिमिलर हैं। इनके अंदर फाइबर अच्छी मात्रा के अंदर है और दूसरे और nutrition भी बहुत ही बढ़िया है। और ये काफी सारी साइंटिफिक स्टडी से प्रूवन है कि इनका लगातार इस्तेमाल हमारे शुगर को नियंत्रित करता है और हमारे मोटापे को घटाता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस कम करके, और nutrition प्रोफाइल भी इसकी बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर जो आपको एक और ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि इनका इस्तेमाल करते हुए भी आपको पानी की मात्रा थोड़ी अच्छी कर देनी चाहिए। कैल्शियम भी आपको यहाँ अच्छी मात्रा के अंदर मिलता है। टमाटर खाना चाहे सलाद के रूप में या सब्जी के रूप में भी बहुत ही बढ़िया है। यहाँ भी आपको अच्छी प्रकार से विटामिन, मिनरल्स मिल रहे हैं। विटामिन सी इसके अंदर बहुत ही अच्छी प्रकार से होता है। बीटा कैरोटीन्स भी यहाँ आपको अच्छी प्रकार से मिलते हैं और खूब सारा पानी भी आपको यहाँ से मिलता है, तो इसका भी अच्छे से इस्तेमाल करें। ज्यादातर लोग इसका सब्जी बनाते हुए प्रयोग करते हैं तो उस वक्त विटामिन सी इसका खत्म हो जाता है। इसको कच्चा इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अगर आप इसको बाद में सब्जी बनाने के बाद ऊपर से डालते हैं तो आपकी नमक डालने की रिक्वायरमेंट भी काफी कम हो जाएगी। ये भी एक बहुत अच्छी टेक्निक है जिससे आप अपने शरीर में नमक की मात्रा भी कम कर सकते हैं और अपने खाने के स्वाद को भी और बढ़ा सकते हैं। तो कृपया इसे इस तरीके से भी इस्तेमाल करें और आपको इससे भी बहुत फायदा होने वाला है। मशरूम का इस्तेमाल भी आपको बढ़ा देना चाहिए। मशरूम बहुत ही बढ़िया है खाने में, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स इनका होता है, आपके शरीर को फाइबर देता है और यहाँ से आपको कुछ अच्छा cholesterol भी मिलता है। और अगर आपके नेचुरल मशरूम है जो कि खाने की वैरायटी के हैं, जंगली नहीं है, उनके अंदर कोई पॉइजन नहीं है, तो यहाँ से आपको विटामिन डी भी अच्छी मात्रा के अंदर मिलता है। ये सारी चीजें आपका वजन घटाने के लिए और आपकी शुगर को ठीक करने के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनका भी आपको अच्छे से इस्तेमाल करना चाहिए। इनको आप अपनी सब्जी बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको आप अपने सूप के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं गाजर की। गाजर भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। गाजर के अंदर बीटा कैरोटीन अच्छी मात्रा के अंदर होते हैं और कैरोटीन हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इसके अंदर अच्छी मात्रा के अंदर पानी भी होता है और हमारे दूसरे और विटामिन और मिनरल्स भी हैं। ये हमारा शरीर के अंदर विटामिन ए भी बढ़ाता है, जिससे हमारी आंखें भी और बढ़िया रहें। यहाँ पर जो एक और चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कैरेट की मात्रा को आपको थोड़ा सा लिमिट करना पड़ेगा, क्योंकि जितनी ठंड बढ़ती है उतनी आपकी अब ये गाजर मीठी भी आने लगती है, तो यहाँ पे इनके अंदर शुगर कंटेंट थोड़ा बढ़ जाता है। तो अगर आप यह एक दो कच्ची गाजर खा रहे हैं तो आपको फायदा अच्छे से होगा, लेकिन अगर आप इन्हें ज्यादा मात्रा के अंदर खा रहे हैं तो ये आपकी जर्नी को थोड़ा डिस्टर्ब कर सकती है।
तो आपसे मेरी यही गुजारिश है कि एक या दो गाजर खाएं, तकरीबन 200 ग्राम तक, इससे ज्यादा कच्चा गाजर आप ना खाएं, क्योंकि अगर आप ज्यादा मात्रा के अंदर लेंगे तो वो आपकी शुगर बढ़ा सकती है। प्याज भी हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। इसके अंदर सल्फर कंपाउंड्स होते हैं जिनको सल्फोरेंस बोलते हैं और इनके अंदर बहुत जबरदस्त एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी होती हैं। ये काफी सारी बीमारियों को हमारे अंदर कम कर सकती है, खत्म कर सकती है। इसके अलावा इसके अंदर अच्छी प्रकार का फाइबर होता है और ये प्रीबायोटिक भी है, जिससे ये हमारे शरीर को और हमारे शरीर के अंदर जाकर ये आंत के अंदर बहुत अच्छे से काम करती है और वहां पर अच्छे सारे बैक्टीरिया को बढ़ाती है ताकि हमारे शरीर को जबरदस्त बेनिफिट्स हों। प्याज भी आप कच्चे रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रॉ फॉर्म में भी खा सकते हैं, इसको पकाकर भी खा सकते हैं। पकाने से कुछ इसके जो विटामिन का कंटेंट है वो थोड़ा कम हो जाता है, स्पेशली विटामिन सी, तो ये आपको ध्यान रखना है। कच्चा खाएंगे तो आपको फायदा थोड़ा ज्यादा होगा। बैंगन का भरता या बैंगन की सब्जी भी आपको काफी ज्यादा पसंद आती होगी और ये बहुत ही बढ़िया है। इसके अंदर भी अच्छी प्रकार से सॉल्युबल और इनसॉल्युबल फाइबर दोनों ही हैं ताकि आपकी आंत और बढ़िया रहे। और ये लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स का होता है, ये आपके शरीर में शुगर नहीं बढ़ाता। बीटा कैरोटीन्स की मात्रा भी इसके अंदर बहुत ही अच्छी होती है, जो हमारे हृदय के लिए और हमारे अंगों के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये हमारा शरीर के अंदर विटामिन ए भी बढ़ाता है, जिससे हमारी आंखें भी और बढ़िया रहें। हरी मटर का भी आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। हरी मटर बहुत ही बढ़िया है, इसके अंदर प्रोटीन की मात्रा भी अच्छी होती है। तो यहाँ पे जो आपको एक और काम करना है वो ये है कि आपको इससे बहुत ज्यादा अमाउंट के अंदर नहीं खाना, क्योंकि अगर बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर इसे आप खा रहे हैं तो ये आपके शरीर में एनर्जी लेवल बढ़ाएगा और ये भी आपके इंसुलिन को सिक्रीट करने का एक कारण बनता है, क्योंकि इंसुलिन या तो शुगर से रिलीज होती है या प्रोटीन से रिलीज होती है। हालांकि इसको कच्ची फॉर्म में खाएंगे और तकरीबन 100-150 ग्राम तक खाएंगे तो ये आपके वजन घटाने के लिए और आपका मोटापा कम करने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। इसके अंदर प्रोटीन भी अच्छी मात्रा के अंदर है, इसके अंदर फाइबर भी अच्छी प्रकार से है, तो ये सब आपको फायदा करेगा। जो सूखा मटर आप ले रहे हैं उसको अगर आप खाते हैं तो उसके अंदर प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है और आपको ज्यादा कैलोरी प्रोवाइड करेगा, तो उसको आपको बहुत ही लिमिटेड मात्रा के अंदर लेना है। उसको हम यहाँ पर इन सब्जियों की तरह काउंट नहीं कर सकते, वो दालों के अंदर काउंट किया जाएगा, तो ये भी आपको याद रखना है। अब बात करते हैं गोर्ड्स की। जो जितनी प्रकार की गोर्ड्स हैं, चाहे वो बॉटल गोर्ड हो, चाहे वो आपका स्पॉन्ज गोर्ड हो, या हम कहें वो ऐश गोर्ड हो, जिनको कि हम साधारणतः तोरी, घिया या हम कहें सफेद पेठा के नाम से जानते हैं, ये सारे ही इतनी बढ़िया सब्जियां हैं जिनसे हमारे शरीर को जबरदस्त फायदा होता है। इनके अंदर फाइबर अच्छी मात्रा के अंदर है, इनका जो न्यूट्रिशनल प्रोफाइल है वो बहुत ही बढ़िया है। तो इनको जो बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है वो सिर्फ यही है कि इनको कृपया छील कर ना बनाएं। इनका छिलका बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनका आप स्मूदी बनाकर भी पीते हैं तो ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है और काफी लोगों ने इनका लगातार इस्तेमाल करके अपना वजन भी घटाया है और अपनी शुगर को भी कंट्रोल अच्छे से किया है। तो कृपया इसका भी इस्तेमाल आप रेगुलरली करें अपनी डाइट के अंदर तो आपको जबरदस्त फायदा होने वाला है। तो अब अंत में आपके लिए एक health गाइडलाइंस की कैसे आप इनका इस्तेमाल करें तो आपको फायदा ज्यादा होगा। कोई भी सब्जी जो आपने नई खानी शुरू की है उसको कम मात्रा में लें, धीरे धीरे उसका आदत बनाएं ताकि आपका शरीर और आंत उसको अच्छे से पचा भी पाए और उसको उसकी आदत भी पड़ जाए, जिससे कि आपके शरीर को फायदा ज्यादा हो। जितना इनको आप कच्ची प्रकार में लेंगे, रॉ फॉर्म में लेंगे और इनको साफ करके धोकर हम कहें बिना छीले लेंगे तो आपको फायदा ज्यादा होगा। कुछ लोग इन सबको इकट्ठा करके या मिला के आपस में जूस भी बनाते हैं या इनसे हम कहीं स्मूदीज भी बनाते हैं, तो वो भी एक अच्छा विकल्प है। स्मूदी बहुत ही बढ़िया विकल्प है। जूस हम कहें तो वो उससे थोड़ा कम है, लेकिन वो भी आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, आपके लिवर को और बढ़िया करता है, आपके पाचन क्रिया को भी बढ़िया करता है। अगर आप इनको किसी भी प्रकार से पकाकर खाते हैं तो इनके अंदर स्पेशली विटामिन सी की मात्रा कम हो जाती है। तो कृपया जब भी आप इनको खा रहे हैं पकाकर तो इस वक्त ऊपर से विटामिन सी जरूर ऐड कर लें। नींबू के माध्यम से आप ऐसा कर सकते हैं या एक कच्चा टमाटर काट के आप ऊपर से डालेंगे तो भी आपको फायदा करेगा। और अब आपने जो विटामिन सी ऊपर से ऐड कर दिया है तो यहाँ से आपको जो फायदा होने वाला है वो ये है कि अच्छी मात्रा से आप अब अपने शरीर के अंदर आयरन की एब्जॉर्प्शन को भी बढ़ा पाएंगे। आप अपने भोजन के अंदर जो सब्जियां ले रहे हैं उनकी मात्रा भी कृपया बढ़ाएं। ज्यादातर मैंने पाया है कि लोग सब्जी बहुत कम मात्रा के अंदर खाते हैं और रोटियां बहुत ज्यादा खाते हैं। तो आपको मैं सलाह दूंगा कि जितना आप सब्जियां ज्यादा खाएंगे और चपाती की मात्रा कम करेंगे उतना आपके शरीर को फायदा ज्यादा होने वाला है। जब भी आप इस प्रकार से अच्छे तरीके से ये हरी सब्जियां खा रहे हैं उस वक्त आपको पानी की मात्रा भी थोड़ी अच्छे से बढ़ा देनी चाहिए, ताकि आपके शरीर में जो इनसे आपको दूसरे मिनरल्स मिल रहे हैं स्पेशली ऑक्सलेट्स, वो आपके शरीर से अच्छे से निकलते रहें और आपके गुर्दों के अंदर किसी प्रकार की कोई पथरी ना बने। अपने खाने के अंदर कुछ प्रोबायोटिक्स भी और लें ताकि जो इससे अच्छी प्रकार का फाइबर आपको मिल रहा है उससे अभी आपके आंत के बैक्टीरिया भी बढ़े और आपके लिए अच्छी प्रकार के प्रोडक्ट्स बने। तो आप दही को एज ए प्रोबायोटिक इस्तेमाल कर सकते हैं। आप और सारी बहुत ऐसी प्रोबायोटिक चीजें हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी आंत को और स्वास्थ्य को बेहतर कर सकते हैं, जैसे कि राबड़ी है, कढ़ी है, इसके अलावा कुछ सलाद हैं। सर्दियों में काफी लोग कांजी बनाकर उसको पीना भी पसंद करते हैं। तो ये सारी चीजें ऐसी हैं जिससे आपके प्रोबायोटिक्स बढ़ेंगे और आपका शरीर और बेहतर होगा। साथ ही साथ जो भी आपने अब नई चीजें स्टार्ट की हैं तो उनको धीरे धीरे तो आपको स्टार्ट करना ही है। ये भी ध्यान रखें कि वो आपके शरीर के अंदर कैसे बदलाव ला रही हैं, ताकि कुछ लोगों को अगर वो सूट नहीं कर रहा है तो उनको हम बंद भी कर सकें। तो मैं उम्मीद करता हूं अब ये सारी जानकारी प्राप्त कर आप आज से ही इन सब्जियों का चयन करेंगे और अपनी डाइट के अंदर इनको लगातार इस्तेमाल करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं मेरी इस प्रकार की वीडियोस आपको पसंद आती होंगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो कृपया उन्हें लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप उन्हें देख रहे हैं। अगर आप उन्हें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और यूट्यूब नोटिफिकेशन जरूर दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए।
आपकी weight loss जर्नी में आप कहीं रुके हुए हैं, आपकी कुछ समस्याएं हैं, आपके कुछ क्वेश्चन हैं, आपके कुछ सुझाव हैं, तो उनको भी आप कमेंट बॉक्स में साझा कर सकते हैं। मैं स्वयं उन्हें पढ़ता हूं, मैं तुरंत उनका जवाब दूंगा। और कुछ क्वेश्चंस के लिए मुझे ऐसा लगा कि उनके लिए एक डिटेल विश्लेषण की जरूरत है, तो उनके लिए एक नया वीडियो बनाकर भी जरूर प्रस्तुत करूंगा। नमस्कार, धन्यवाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें।